वैसे तो कहावत है चार दिन की चांदनी फिर वही अंधेरी रात, लेकिन यहाँ पर तो चांदनी भी सिर्फ तीन दिन की। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Adipurush. अरे रुकिए जरा, आप इससे पहले कि वीडियो छोड़कर जाएं, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Adipurush से हुए दो महत्वपूर्ण फायदों के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका मेरे चैनल बॉलीवुड। वो कहावत है ना कि चार दिन की चांदनी और फिर वही अंधेरी रात, लेकिन यहाँ पर तो चांदनी भी तीन दिन की हुई, क्योंकि Adipurush ने बॉलीवुड की बहुत सारी नामी मूवीज की तरह सिर्फ तीन दिन यानी कि वीकेंड में ही बम्पर कमाई की है, उसके बाद ये औंधे मुंह गिर चुकी है। तो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Adipurush के कलेक्शन, जो कि एक प्लेन क्रैश की तरह गिर चुका है, और वहीं इस मूवी से होने वाले दो फायदे के बारे में। अभी तक हमने इससे जो नुकसान हो रहा है उसके बारे में बात करी है, इस मूवी ने हमारे आराध्यों की छवि को किस तरह से बिगाड़ा है उसके बारे में बात करी है, लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे इससे मेरी नज़रों में तो जो दो महत्वपूर्ण फायदे हुए उसके बारे में। तो पहले जरा हम इसके कलेक्शन के बारे में बात कर लेते हैं कि ये मूवी जिस तरह से आसमान में प्लेन क्रैश होता है और एकदम नीचे गिरता है, उस तरह औंधे मुंह गिर चुकी है। और शायद इस मूवी के मेकर्स और बॉलीवुड के माफियाओं को सनातन और सनातन के मानने वालों की ताकत का अंदाजा लग चुका है। तो अगर हम स्टार्टिंग से बात करें तो इस मूवी ने पहले दिन यानी कि शुक्रवार के दिन 16 तारीख के दिन इसने कलेक्शन किया था पिचासी करोड़ रुपए का। शनिवार के दिन इसने कलेक्शन किया था पैंसठ करोड़ रुपए का। रविवार के दिन इसने फिर थोड़ी सी कमाई में बढ़ोतरी की दिखाई थी और उनसत्तर करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। लेकिन जैसे ही सोमवार आया ये मूवी नीचे आ गई और इसने मात्र 16 करोड़ रुपए। मंगलवार के दिन इसने साढ़े दस करोड़ रुपए के समथिंग कुछ कमाई की। बुधवार के दिन ये मूवी और नीचे आ गई और इसने साढ़े सात करोड़ रुपए की कमाई की। गुरुवार के दिन मात्र चार करोड़ पिचासी लाख रुपए की कमाई की। और दूसरे शुक्रवार जिस दिन की इसके मेकर्स ने एक और चाल चलते हुए, चाल पे चाल चलते हुए इसकी टिकट की प्राइस ढाई सौ रुपए से घटाकर डेढ़ सौ रुपए कर दी थी, उस दिन इस मूवी ने मात्र तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई की। अगर मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस मूवी का बजट 600 करोड़ रुपए बताया जाता है। जी हाँ दोस्तों, 600 करोड़ रुपए। और इस मूवी ने अब तक इंडियन बॉक्स ऑफिस पर मात्र दो सौ तिरसठ करोड़ रुपए की कमाई की। तो इस हिसाब से तो ये मूवी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 300 करोड़ का आंकड़ा भी पार करती हुई नहीं दिखाई दे रही। हालांकि इसके मेकर्स ने अभी तक इसके सोशल मीडिया राइट्स और सैटेलाइट राइट्स और ये सारी चीजें बेच बाच कर अपना मुनाफा तो निकाल लिया होगा, अपना जो लागत लगाई थी वो तो निकाल ही लिया होगा। लेकिन जिस तरह की इस मूवी के साथ में भावनाएं जुड़ी थी, जिस तरह के स्केल पर इस मूवी को लेकर बातें की जा रही थी, उसके अकॉर्डिंग अगर ये मूवी बनती तो शायद ये मूवी अब तक हजार करोड़ टच कर चुकी होती। लेकिन शायद इसके मेकर्स की मती मारी गई थी, जो कि मॉडर्न रामायण दिखाने के चक्कर में रामायण का मजाक उड़ा बैठे। तो चलिए आप बात कर लेते हैं इस मूवी से हुए दो महत्वपूर्ण फायदों के बारे में।
भारत देश में रहने वाला हर एक नागरिक, हर एक नागरिक नहीं तो जो जागरूक है, जो सोशल मीडिया का यूज करता है उसको तो पता ही होगा कि भारत दो धड़ों में बटा हुआ है, लेफ्ट विंग और राइट। ये पहला मौका ऐसा है जब यहां पर लेफ्ट विंग और राइट विंग के लोग दोनों एक साथ आकर मिल रहे हैं और एक साथ बोल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, दोनों ही विंग के लोग राम नाम की रट लगाकर बैठे हैं और दोनों ही विंग के लोग इस मूवी का विरोध कर रहे हैं। नहीं तो अधिकतर होता यह है कि अगर किसी मूवी के साथ में विवाद जुड़ता है तो एक धड़ा ऐसा होता है जो कि उस मूवी के सपोर्ट में खड़ा होता है और दूसरा धड़ा ऐसा होता है जो कि इस मूवी के विरोध में खड़ा होता है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है। Adipurush के केस में लेफ्ट विंग और राइट विंग दोनों साथ में आकर खड़े हैं और दोनों ही इस मूवी का विरोध कर रहे हैं। वहीं दूसरे फायदे की बात करें तो दूसरा फायदा ये है कि बॉलीवुड के इन माफियाओं को, बॉलीवुड के इन मेकर्स को, जिनको कि लगता है कि ये क्रिएटिविटी की आज़ादी के नाम पर कुछ भी करेंगे, किसी का भी मजाक उड़ाएंगे, जैसा कि होता आया है पहले से ही हमारे हिंदू धर्म का मजाक ये लोग उड़ाते आए हैं और हर बार इनकी मूवीज ने पता नहीं कैसे कमाई कर ली थी और इनको लगता था कि नहीं ये बॉयकॉट और ये सारी चीज़ें कुछ नहीं होती, हिंदू कभी एक हो नहीं सकता, हिंदू के एक हो जाने से कुछ नहीं होता है, सनातनियों में इतनी ताकत नहीं है कि वो हमारी कमाई को रोक सके। तो शायद उनको अब इस बात का भी अंदाज हो गया होगा कि किसी के भी आराध्य और सनातनी हो या फिर कि कोई और धर्म का हो, किसी के भी आराध्य के साथ में इस तरह का घिनौना मजाक करना अच्छी बात नहीं है, जो कि इन लोगों को कुछ इस तरह से समझ में आया होगा, क्योंकि इन लोगों को तो कोई दिन धर्म है ही नहीं। हाँ, एक तरफ Adipurush के मेकर्स ने ये फिल्म रिलीज होने के पहले एक इंटरव्यू में कहा था कि भाई हमने हूबहू जो रामायण है वैसा ही हमने कहानी बनाई है, कुछ भी छेड़छाड़ नहीं किया गया है। वहीं अब यही मेकर्स कह रहे हैं कि भैया हमने तो रामायण बनाई नहीं है, हम तो उससे प्रेरित हुए हैं, हम तो उससे इंस्पायर्ड है, हमने तो एक, एक जो उसका कांड है युद्ध कांड, उसके कुछ हिस्सों को दिखाया है। वहीं इसके डायरेक्टर ओम राउत साहब, इन्होंने एक ट्वीट किया था कुछ, कुछ सालों पहले, जिसमें इन्होंने हनुमान जयंती के ऊपर लिखा था कि भैया क्या हनुमान जी आपके बहरे हैं जो इनको इतनी जोर जोर से बाजा बजाकर सुनाना पड़ता है। अब वही आदि वही Adipurush के डायरेक्टर ओम राउत जी ने उनकी फिल्म जब रिलीज हुई तो उस टाइम पर उन्होंने घोषणा की कि भैया हमने हर एक थिएटर में हनुमान जी के लिए एक सीट खाली छोड़ी है, कहाँ से लाते हो इतना दोगलापन। खैर जो भी हो, इन लोगों को शायद सनातन की ताकत का पता चल गया होगा कि किसी के आराध्य के बारे में इस तरह से उल जलूल बोलना अच्छी बात नहीं है। तो दोस्तों आपकी क्या है राय, कमेंट करके मुझे जरूर बताना, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज जल्दी से कर दीजिए, और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए मेरे चैनल के साथ।